Audio Jungle.
Subscribe करें B news को और बेल आइकन दबाएं।
Salman khan काला हिरण शिकार मामले में 5 साल जेल की सजा की पहली रात जोधपुर सेंट्रल जेल में काट चुके हैं। अब उनके वकीलों की पूरी कोशिश होगी कि उन्हें आज जोधपुर सेशन कोर्ट से जमानत मिल जाए। वकीलों ने तो गुरुवार को ही सीजेएम कोर्ट का फैसला आने के बाद सलमान को बेल दिलाने की पूरी कोशिश की थी। गुरुवार को ही सेशन कोर्ट में सलमान की जमानत के लिए याचिका दायर कर दी गई थी, लेकिन सेशन कोर्ट ने शुक्रवार को सुनवाई का फैसला लिया। परिणाम स्वरूप सलमान को गुरुवार की रात जोधपुर सेंट्रल जेल में ही काटनी पड़ी। अब सभी की निगाहें आज सेशन कोर्ट पर होंगी और सलमान के फैन बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि उनके चहेते सितारे को बेल मिलती है या नहीं। Salman khan को सुनाई गई सजा पर उनके वकील ने गुरुवार को हैरानी जताते हुए कहा था कि कोर्ट के फैसले से ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे Salman khan अकेले ही शिकार करने निकले थे, लेकिन सीजेएम कोर्ट पर सलमान के वकीलों की एक दलील नहीं चली और उन्हें दोषी करार देते हुए सजा सुना दी गई। सलमान के वकील आनंद देसाई के मुताबिक सेशन कोर्ट जमानत याचिका पर आज सुबह 10:30 बजे सुनवाई करेगी। उन्होंने पूरा भरोसा जताया है कि सलमान को सेशन कोर्ट से जमानत मिल जाएगी। उनका कहना था कि सीजेएम कोर्ट का फैसला इसलिए हैरानी भरा है क्योंकि राजस्थान हाईकोर्ट ने जिन सबूतों और साक्ष्यों के आधार पर सलमान को बरी कर दिया था, सीजेएम कोर्ट ने उन्हीं सबूतों और गवाहों के आधार पर यह सजा का फैसला सुनाया है। वहीं सीजेएम कोर्ट के जज देव कुमार खत्री ने फैसला सुनाते हुए कहा था कि अभियुक्त बहुचर्चित कलाकार व्यक्ति है, जिसके द्वारा किए गए कार्यों का आम जनता द्वारा भी अनुसरण किया जाता है। इसके बावजूद अभियुक्त ने 2 वन्यजीव कृष्ण मृगों का शिकार किया है। अपने फैसले में जज खत्री ने Salman khan से जुड़े हिट एंड रन केस का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा, अभियुक्त पर पूर्व में भी 2 अन्य प्रकरण हिरण शिकार के दर्ज हुए थे। मुलजिम पर एक अन्य प्रकरण हिट एंड रन केस का बंबई में हुआ था। मुलजिम ने हस्तगत प्रकरण वाले कृष्ण मृगों का शिकार शौक मौज के लिए किया।